Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सब? सोमवार की सुबह है और सुबह के सात बज रहे हैं और जुड़ गया हूं मैं आपके साथ आपका मित्र एक बार फिर से। जानते हैं weekly round up current affairs के आज के सेशन में कि क्या कुछ महत्वपूर्ण घटा है देश दुनिया में पिछले एक सप्ताह में, जो आपको और मुझे जानना ही चाहिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, what is the theme of the World Cancer Day 2021? विश्व कैंसर दिवस 2021 का थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सीधे आपको आंसर में लिए चल रहा हूं मैं। इसका थीम है I am and I will, I am and I will. आपको जानना चाहिए कि हर साल 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। The aim to observe World Cancer Day is to reduce misconception about cancer and to help people in getting the right information about it. आपको जानना चाहिए कि वो टॉप कैंसर्स कौन से हैं जो इंडियन पॉपुलेशन को अफेक्ट करते हैं। ये हैं lung cancer, breast cancer, cervical cancer, head and neck cancer और साथ ही ब्लड कैंसर और बोन कैंसर। ये कुछ कैंसर की प्रजातियां हैं जो मानव जीवन को प्रभावित कर रही हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। Who has been appointed as the interim chief of CBI in February 2021? Central Bureau of Investigation के इंटरिम चीफ के पद पर हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? यह प्रश्न आपके सामने है और आंसर है प्रवीण सिन्हा। जी हां, प्रवीण सिन्हा जी को सीबीआई के अतिरिक्त निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है। 2 फरवरी 2021 को अंतरिम प्रमुख के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया था। सीबीआई के वर्तमान प्रमुख आर के शुक्ला साहब रहे, जो 2 साल का कार्यकाल इनका पूरा कर लिया है इन्होंने। जो प्रवीण सिन्हा जी आए हैं वो 1988 के गुजरात कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला क्वेश्चन है, Ajay Singh has been re-elected as president of which of the following? Ajay Singh को किसके अध्यक्ष के रूप में फिर से चुन लिया गया है? तो आंसर सीधा लिए चलता हूं मैं आपको, यह है बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया। जी हां, बीएफआई। महाराष्ट्र के खेल मंत्री आशीष शेलार को चुनाव में हराकर अजय सिंह को बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष पद पर चुन लिया गया है। उन्हें कुल 37 वोट मिले हैं, जबकि खेल में कई शीर्ष पदों पर काबिज शेलार, जिन्होंने महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन और मुंबई जिला फुटबॉल एसोसिएशन के अध्यक्ष की भूमिका निभाई है, इनको कुल 27 वोट मिले। चलते हैं अगले प्रश्न पर। To mark the birth centenary year of Pandit Bhimsen Joshi, the Arya Sangeet Prasarak Mandal is organising a musical programme called Abhivadan in which city recently? Pandit Bhimsen Joshi के जन्म शताब्दी वर्ष को चिन्हित करने के लिए आर्य संगीत प्रसार मंडल जो है, इसने हाल ही में किस शहर में अभिवादन नामक संगीत कार्यक्रम आयोजित किया या कर रहा है? तो शहर का नाम आप जान लें, पुणे। जब आप ये देख रहे हैं तो ये प्रोग्राम हो चुका है और 4 फरवरी को ये आयोजित किया गया था, आपको जानना चाहिए। भारत रत्न रहे हैं पंडित भीमसेन जोशी, जो महान शास्त्रीय गायक हैं। इनके बर्थ सेंटेनरी ईयर, जन्म शताब्दी वर्ष को मनाया जा रहा है आर्य प्रसार मंडल द्वारा और कार्यक्रम का नाम रखा गया है अभिवादन। ये जो है 3 सेशंस में आयोजित किया गया। स्पेशल शॉर्ट फिल्म भी दिखाई गई है संगीत प्रसारक मंडल द्वारा, जो पंडित भीमसेन जोशी जी के जीवन पर आधारित है, आपको ये भी जानना चाहिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर।
The 16th edition of Indo-US joint military exercise Yudh Abhyas is being held in which state in February 2021? Bharat America का संयुक्त सैन्य अभ्यास है, इसका नाम रखा गया है युद्ध अभ्यास। इसका 16वां संस्करण हाल ही में आयोजित किया जा रहा है, अभी ये चल रहा है, कहाँ चल रहा है आपको ये बताना है। तो आंसर है इसका राजस्थान। सीधे मैं आंसर पे लिए चलता हूं बिना समय गंवाए। तो भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास कर रहे हैं जिसका नाम दिया गया है युद्ध अभ्यास, और ये सिक्सटीन्थ एडिशन है, इसका आपको जानना चाहिए। 8 फरवरी से ये शुरू हुआ है और 21 फरवरी तक ये चलेगा और इसके बीच इसका आयोजन किया जा रहा है इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए कि दोनों सेनाओं के बीच सहयोग बढ़े और आतंकरोधी जो टेररिस्ट अगेंस्ट जो जितने भी अभियान चल रहे हैं उन अभियानों पर ध्यान केंद्रित करना जो है इसका उद्देश्य है, आपको ये जानना चाहिए। इस युद्धाभ्यास में जम्मू और कश्मीर राइफल्स की 11वीं बटालियन जो दक्षिणी पश्चिमी कमान का हिस्सा है, ये भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व कर रही है, इंडियन आर्मी को रिप्रेजेंट कर रही है। बात राजस्थान की हुई है तो आपको पता ही है, चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत साहब हैं, गवर्नर हैं कलराज मिश्र। कुल राजस्थान में तैंतीस, थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट्स हैं। स्टेट एनिमल यहाँ का कैमल है, स्टेट बर्ड जो है वो है great Indian bustard, state flower है रोहिंडा। बात करें नेशनल पार्क्स की तो यहाँ दो बहुत महत्वपूर्ण नेशनल पार्क्स आते हैं, एक है रणथंभौर और दूसरा है सरिस्का। चलते हैं अगले प्रश्न पर। A unique adolescent health program titled Udan Tara was launched in which state in February 2021? हाल ही में उड़ान तारा नाम का एक अनूठा किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया गया है, ये किस राज्य में शुरू किया गया है? तो मैं सीधे आपको आंसर में लिए चलता हूं कि a unique adolescent health program named Udan Tara was launched in Dholpur, Rajasthan on 2 February 2021. तो राजस्थान के धौलपुर में यह शुरू किया गया है, आपका आंसर है धौलपुर। और लगभग एक करोड़ पचास लाख स्टूडेंट्स तक पहुंचने की प्लानिंग है सरकार की, जो 6 से 12वीं क्लास में पढ़ रहे हैं, सिक्स टू ट्वेल्थ में। और आपको जानना चाहिए कि इसमें लगभग 1151 गवर्नमेंट स्कूल को शामिल किया गया है और 400 प्राइवेट स्कूल को शामिल किया गया है, जहां पर में वेल ट्रेंड टीचर जो हैं करिकुलम का पार्ट होंगे। और जो कंटेंट है उड़ान तारा के लिए teacher student adolescent health dialogue के रूप में इसको विकसित किया गया है, जहां स्वास्थ्य को लेकर के शिक्षक और बच्चों के बीच में बातचीत को जो है महत्व दिया जाएगा और जो हेल्थ अवेयरनेस है वो बढ़ाई जाएगी। अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस कर लिया राजस्थान के बारे में, तो वापस से मैं चीजें नहीं बता रहा हूं। हम चल रहे हैं सीधे अगले प्रश्न पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who performed the Bhumi Pujan ceremony of Central Vista Avenue in February 2021? हाल ही में दिल्ली में सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का भूमि पूजन किया गया, किसने किया? तो आपको पता होना चाहिए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है ये अपने आप में ही बहुत चर्चा का विषय रहा, कोर्ट तक मामला गया और लगभग 20,000 करोड़ का ये प्रोजेक्ट है जिसमें संसद भवन के निर्माण में ही 1,000 करोड़ खर्च होने वाले हैं। तो आपके पास ऑप्शंस हैं, सीधे हम आंसर में चल रहे हैं। आपको जानना चाहिए minister for housing and urban affairs Hardeep Singh Puri साहब हैं, जिन्होंने भूमि पूजन जो है उसको परफॉर्म किया है। तो हरदीप सिंह पुरी साहब का नाम आप अंडरलाइन कर लें, इसको याद कर लें कि आवास और शहरी मामलों के मंत्री फिलहाल यही हैं। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है इसकी नींव जो है 10 दिसंबर।
को संसद भवन परिसर में ही देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रखी गई थी इसकी आधारशिला, और अभी इसका भूमि पूजन हो गया है। 2022 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करना है और इसके रिलेटेड मैंने बहुत डिटेल लेक्चर अपने यूट्यूब चैनल पर डाल रखा है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर जरूर उसे देखें। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, Sri Lanka marked which anniversary of its Independence Day in February 2021? Sri Lanka ने हाल में अपना कौन सा स्वतंत्रता दिवस वर्षगांठ मनाया है? तो सीधे हम आपको आंसर पर लिए चल रहे हैं। ये सेवेंटी थर्ड इंडिपेंडेंस डे था और 4 फरवरी वो दिन है जब श्रीलंका आजाद हुआ। आपको जानना चाहिए इसकी थीम रखी गई थी प्रॉस्पेरस टुमारो। बात श्रीलंका की हो रही है तो आपको जानना चाहिए इसके प्रेसिडेंट हैं गोताबाया राजपक्षा और प्राइम मिनिस्टर हैं महिंद्रा राजपक्षा। यहाँ की करेंसी है श्रीलंकी रूपी। चलते हैं अगले प्रश्न पर। The Ministry of Labour and Employment has appointed whom as the chairman of the National Safety Council for a period of 3 years? श्रम और रोजगार मंत्रालय ने 3 साल की अवधि के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है किन्हें? आपको यह आंसर देना है और ऑप्शंस आपके सामने हैं। मैं सीधे आंसर पर लिए चल रहा हूं। एस एन सुब्रमण्यम आपका उत्तर है। तो Ministry of Labour and Employment has appointed S N Subrahmanyam साहब as the chairman of the National Safety Council for a period of 3 years. फिलहाल ये सीईओ और प्रबंध निदेशक हैं एल एन टी के। इन्होंने कई वर्षों के लिए एल एन टी के बुनियादी ढांचे के कारोबार को गति दी है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बड़ा रोल निभाया है और इसे देश का सबसे बड़ा निर्माण संगठन और दुनिया में 14वां स्थान प्राप्त है एल एन टी को, आपको जानना चाहिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर। PM Narendra Modi inaugurated the Chauri Chaura centenary celebration in Gorakhpur, Uttar Pradesh on 4th of February 2021. The day marks how many years of the Chauri Chaura incident? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 4 फरवरी को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में चौरी चौरा शताब्दी समारोह का उद्घाटन किया। इस घटना को कितने साल हो गए हैं आपको बताना है। तो पीएम मोदी साहब ने 4 फरवरी को गोरखपुर के उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा शताब्दी समारोह का उद्घाटन किया, मतलब 100 साल पूरे हो गए हैं। 4 फरवरी का दिन चौरी चौरा की घटना के पूरे होने के 100 सालों को पूरा करता है। तो आयोजन के दौरान एक डाक टिकट भी जारी किया गया है। यूपी सरकार ने महान स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए एक समर्पित वेबसाइट भी शुरू की है जिसका नाम है चौरी चौरा हंड्रेड डॉट कॉम। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि चौरी चौरा का भारतीय इतिहास में क्या महत्व है और स्वतंत्रता संग्राम में इसकी क्या भूमिका रही है। अगर एक से दो लाइन में आप इसके बारे में बता सकें तो मुझे समझ में आएगा कि आप ठीक से इस लेक्चर सीरीज को देख रहे हैं। चलता हूं मैं अगले प्रश्न पर। Who introduced the Jammu and Kashmir Reorganisation Amendment Bill 2021 in Rajya Sabha in February 2021? फरवरी 2021 में हाल ही में राज्यसभा में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक किसने पेश किया? आपको पता होना चाहिए ऑर्डिनेंस के रूप में लागू था और अब ये विधेयक का रूप लेकर के अब तो कानून का रूप भी ले लिया, पास हो गया है ये पार्लियामेंट से। तो आपको जानना चाहिए कि गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी हैं जिन्होंने 4 फरवरी को राज्यसभा में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक रखा और राज्यसभा से इसको मंजूरी भी मिल गई।
ये बिल जो है ये अध्यादेश की जगह लेगा जो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन के लिए अध्यादेश लाया था ऑर्डिनेंस केंद्र की सरकार ने, उसकी जगह ये आएगा। चलते हैं सीधे अगले प्रश्न पर। Which of the following has announced certain measures of protection of common bank account holders in monetary policy statement? मौद्रिक नीति विवरण में किसने आम बैंक खाता धारकों के संरक्षण के लिए उपायों की घोषणा कर दी है? तो आपको जानना चाहिए RBI, reserve bank of India जो है ये बैंक्स को रेगुलेट करती है and RBI has announced certain measures of protection of common bank account holders in monetary policy statement. इसके तहत आरबीआई ने डिजिटल भुगतान सेवाओं, एकीकृत लोकपाल योजना, सभी बैंक शाखाओं में सीटीएस और जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, खुदरा निवेशक हैं, उनके आरबीआई के साथ गिल्ट खाते खोलने की अनुमति देने के लिए 24/7 हेल्पलाइन स्थापित करने की घोषणा की है। यह हेल्पलाइन वित्तीय और मानव मतलब फाइनेंशियल और ह्यूमन दोनों संसाधनों पर खर्च को कम करेगा, ऐसा आरबीआई का कहना है। चल रहे हैं सीधे हम अगले प्रश्न पर। Which state has become the first state in the country to make the end-to-end processing of the cabinet paperless by implementing the e-cabinet application? प्रश्न है कौन सा राज्य है जो भारत का पहला राज्य बन गया है जो, क्वेश्चन ये है कि पेपरलेस होने जा रहा है ई कैबिनेट एप्लीकेशन के माध्यम से। ई कैबिनेट एप्लीकेशन लागू किया है, कौन सा राज्य है? तो आंसर है आपका Himachal Pradesh, which has become the first state in the country to make the end to end processing of the cabinet paperless by implementing the e cabinet application. तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, जिन्होंने इनॉग्रेट किया है ई कैबिनेट शिमला में 5 फरवरी को इसको उन्होंने लॉन्च किया। बात हिमाचल प्रदेश की हो रही है तो आपको जानना चाहिए कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। कुल मिला के 12 जिले यहाँ पर में हैं। स्टेट एनिमल है स्नो लेपर्ड, स्टेट ट्री है यहाँ का देवदार। नेशनल पार्क की बात करें तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और Pin Valley National Park Himachal Pradesh में है, जो आपको याद रखने चाहिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर। Lisa Sthalekar is related to which sport? बताना है कि लीसा स्टॉलेकर किस खेल से संबंधित हैं। तो मैं सीधे आपको आंसर ले चल रहा हूं। ये ऑस्ट्रेलियन कैप्टन रही हैं लीसा स्टॉलेकर। कौन से खेल से संबंधित? तो आपको जानना चाहिए क्रिकेट से संबंधित रही हैं ये। तो क्यों चर्चा में रही हैं आपको ये भी जानना चाहिए कि लीसा स्टॉलेकर जो है ये विमेन क्रिकेट की पूर्व कप्तान रही हैं ऑस्ट्रेलिया की, और अभी हॉल ऑफ फेम में इनको शामिल किया गया है। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली ये चौथी महिला क्रिकेटर बन गई हैं। एक दिवसीय क्रिकेट मैचों में, वनडे क्रिकेट में 1000 रन और 100 विकेट लेने वाली ये पहली महिला बन गई हैं, आपको ये भी जानना चाहिए। स्टॉलेकर सिर्फ दो महिलाओं में से एक हैं जिन्होंने कम से कम एक शतक बनाया है और साथ ही टेस्ट और वनडे दोनों में कम से कम 5 विकेट लिए हैं। ऐसा कारनामा करने वाली दूसरी महिला एलिस पेरी हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। Who co-chaired the eighth meeting of ASEAN India Tourism Ministers with his Cambodian counterpart Thong Khon in February 2021? हाल ही में कंबोडियाई समकक्ष जो है थोंग कॉन के साथ एशियन भारत पर्यटन मंत्रियों की आठवीं बैठक जो है इसकी सह अध्यक्षता किसने की है, आपको इसका उत्तर देना है। भारत के संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री हैं प्रहलाद सिंह पटेल। इन्होंने 5 फरवरी को अपने कंबोडियाई समकक्ष थोंग कॉन के साथ आसियान भारत पर्यटन मंत्रियों की आठवीं बैठक की सह अध्यक्षता की है। यह बैठक आसियान पर्यटन मंत्रियों एम ए टी एम की 24वीं बैठक के साथ थी। दोनों ने आसियान और भारत के बीच समझौता ज्ञापन के तहत पर्यटन में आसियान भारत सहयोग को बढ़ाने पर सहमति व्यक्त की है और ऐसा माना जा रहा है कि इससे देश में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। A campaign for beggar free Rajasthan has been started in which city? Rajasthan को भिखारी मुक्त बेगर फ्री करने के लिए एक अभियान की शुरुआत की गई है। प्रश्न यह है कि कौन से शहर में इसकी शुरुआत की गई? तो आपको सीधे उत्तर पर लिए चलता हूं। जयपुर, जिसे आप पिंक सिटी के नाम से जानते हैं, यहां इस कैंपेन की शुरुआत की गई है ताकि राजस्थान को भिखारी मुक्त या बेगर फ्री किया जा सके। भिखारियों की समस्या देश की एक बड़ी समस्या है और पूरे देश को ही बेगर फ्री करने की जरूरत है। उनके लिए कई योजनाएं चलाई जानी चाहिए। सरकार अपने स्तर पर प्रयास कर ही रही है, आम जनता को भी जागरूक होने की जरूरत और ऐसे अभियानों की पूरे भारत भर में ही आवश्यकता है। राजस्थान के बारे में जानकारी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में दे रखी है, तो मैं सीधे चलता हूं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, Andhra Pradesh has become the second state to undertake the power sector reforms stipulated by the department of expenditure. Who is the CM of Andhra Pradesh? जो एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट है उसके द्वारा निर्धारित बिजली क्षेत्र में सुधार करने वाला आंध्र प्रदेश भारत का दूसरा राज्य बन गया है। आपको बताना है कि आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है। तो सीधे मैं आपको आंसर में लिए चलता हूं और वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो हैं ये आंध्र प्रदेश के सीएम हैं। रिफॉर्म्स के एक पार्ट के रूप में आंध्र प्रदेश ने किसानों को सितंबर 2020 से बिजली सब्सिडी का प्रत्यक्ष लाभ, जिसे हम कहेंगे डीबीटी, ये देना शुरू किया है और इसके लिए 1515 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। बात आंध्र प्रदेश की हो रही है। मैंने बताया आपको कि मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, यहाँ के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। जिलों की संख्या कुल यहाँ पर में 13 है। राजस्थान के स्टेट एनिमल की बात करें तो ब्लैक बक जो है, चिंकारा जिसे कहते हैं, ये यहाँ का स्टेट एनिमल है। स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर। स्टेट फ्लावर की बात करें तो वाटर लिली यहाँ का स्टेट फ्लावर है और नेशनल पार्क यहाँ पर में है श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क और साथ ही पापी कोंडालू नेशनल पार्क। ये दो यहाँ बहुत प्रमुख नेशनल पार्क हैं, आपको जानना चाहिए। चलते हैं अगले प्रश्न पर। NASA has appointed whom as its first ever senior climate adviser? NASA ने हाल ही में अपना पहला वरिष्ठ जलवायु सलाहकार नियुक्त किया है। किसको नियुक्त किया है आपको ये बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं आपको आंसर पे लिए चल रहा हूं। नासा ने पहली बार वरिष्ठ जलवायु सलाहकार क्लाइमेट एडवाइजर अपॉइंट किया है। आपको जानना चाहिए Goddard Institute for Space Science GISS के डायरेक्टर हैं गेविन स्मिथ, इनको जो है अपॉइंट किया गया है। ये तब तक इस पद पर रहेंगे जब तक कोई स्थायी नियुक्ति नहीं हो जाती। ये एक अस्थायी नियुक्ति है।
श्मिट को जो अपॉइंटमेंट मिला है ये व्यापक वैज्ञानिक समुदाय के साथ संचार, कम्युनिकेशन और समन्वय करने के लिए अपॉइंट किया गया है। साथ ही नासा के जो क्लाइमेट संबंधी रिसर्च है उसको बढ़ावा देना इनका एक महत्वपूर्ण काम होगा। नासा की बात हो रही है तो आपको जानना चाहिए इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है जो कि यूएस में है और इसके संस्थापक हैं ड्वाइट डी आइजनहावर। इसकी स्थापना जो हुई है वो 1 अक्टूबर 1958 को हुई है। नासा का फुल फॉर्म है national aeronautic and space administration. चलते हैं अगले प्रश्न पर। Who has been conferred the Covid Crusader Award 2020? Covid Crusader Award 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं सीधे आपको आंसर पे लिए चलता हूं। इकबाल सिंह चहल हैं जो बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के कमिश्नर हैं, इनको कोविड क्रूसेडर अवार्ड दिया गया है 2020 का। He has been awarded by the Indo-American Chamber of Commerce IACC in the Indian Bureaucrats category. तो आपको इनका नाम जानना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण है ये क्योंकि इन्होंने बढ़िया काम किया है। इकबाल सिंह साहब ने, जो मुंबई महानगर पालिका के आयुक्त हैं और कोविड से लड़ने में जो भूमिका इन्होंने निभाई, इसके लिए इन्हें ब्यूरोक्रेट श्रेणी में Indo American Chamber of Commerce ने यह अवार्ड दिया है कोविड क्रूसेडर के नाम से। आपको यह भी जानना चाहिए कि ये अवार्ड पाने वाले वो भारत के पहले ब्यूरोक्रेट हैं। चलते हैं सीधे अगले प्रश्न पर। Water bird census was conducted in the first week of February 2021 at Pong Dam Lake is situated in which of the following states? आपको बताना है कि पोंगडैम झील वन्य अभ्यारण्य जो है इसमें फरवरी के पहले सप्ताह में वाटर बर्ड्स की गणना की गई। तो पोंगडैम झील कहाँ है आपको ये बताना है, कौन से राज्य में है। तो मैं आपको सीधे आंसर में लिए चल रहा हूं और ये है हिमाचल प्रदेश में। और the annual water bird count जिसे हम कहते हैं जनगणना या सेंसस जो है, ये Pong Dam lake wild life sanctuary में जो है कंडक्ट किया गया फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में। तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में है पोंगडैम लेक। दुनिया भर से हजारों प्रवासी पक्षी जो है ब्यास नदी पर आते हैं और इस साल जो है 96 स्पीसीज जो है प्रजातियों के लगभग एक लाख आठ हजार पाँच सौ अठहत्तर, जी हाँ, one lakh eight thousand five hundred seventy eight birds जो हैं ये गिने गए हैं वहाँ। और उनमें से जो है एक लाख एक हज़ार लगभग पक्षी हैं जो जल पर निर्भर प्रवासी पक्षियों के रूप में जिनको क्लासीफाई किया गया है, जो पानी पर निर्भर रहते हैं। पक्षी विज्ञान एक शाखा है साइंस की जिसे ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है, जहां पर में बर्ड्स का अध्ययन किया जाता है, पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, Who has become the sixth Indian and third pacer from the country to take 300 wickets in test cricket, joining former Indian captains Kapil Dev and Anil Kumble? आपको बताना है कि भारत के दो पूर्व कप्तान रहे हैं कपिल देव और अनिल कुंबले। इन्होंने 300 टेस्ट विकेट लेने का रिकॉर्ड बना रखा था। इनको ज्वाइन करने वाले कौन से तीसरे पेसर बन गए हैं भारत के? तो 300 विकेट लेने वाले क्रिकेटर कौन है, आपको इसका आंसर देना है सीधा सीधा। और सीधे हम आंसर पर चलते हैं। यह है ईशांत शर्मा।
He has become the sixth Indian and third pacer from the country to take 300 wickets in Test cricket, joining former Indian captains Kapil Dev and Anil Kumble. 8 फरवरी 2021 को ईशांत शर्मा ने ये लैंडमार्क अचीव किया है। 300 विकेट लेने वाले वो थर्ड पेसर बन गए हैं। इसके पहले रविचंद्रन अश्विन 377 विकेट ले चुके हैं, आपकी जानकारी के लिए वो स्पिनर हैं। हरभजन सिंह 417 विकेट ले चुके हैं, वो स्पिनर हैं। लेकिन जहीर खान जो है पेसर हैं, जिन्होंने 311 विकेट लिए हैं। तो कपिल देव और जहीर खान दो तेज गति के बॉलर रहे हैं इससे पहले, जिन्होंने 300 से ज्यादा विकेट लिए हैं और अब ईशांत शर्मा इनमें शामिल हो गए हैं। चलते हैं लास्ट प्रश्न पर। First Mangal mission Hope of UAE was launched from which place? UAE के पहले मंगल मिशन होप को कहां से लॉन्च किया गया, यह प्रश्न है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और आपको जानना चाहिए इसे जापान से लॉन्च किया गया। Saudi Arabia's first space mission to Mars launch from Japan on Monday. सोमवार के दिन हाल ही में इसे लॉन्च किया गया है जापान से। तो आपको जानना चाहिए ये कि यूएई का यह पहला मंगल मिशन है जो मंगल ग्रह पर गया है। हालांकि मौसम ने इसमें कुछ खलल डाला था, इसी वजह से इसका लॉन्च पहले टालना पड़ गया था। इस प्रोजेक्ट को होप नाम दिया गया है, आपको ये जानना चाहिए। और किसी भी मुस्लिम कंट्री का ये पहला मिशन है, स्पेस मिशन में बड़ी सफलता हासिल की है सऊदी अरब अमीरात ने, आपको ये जानना चाहिए। आज के लिए यहीं रुकते हैं। आज का ये जो वीकली राउंडअप है थोड़ा सा लंबा भी हो गया, कारण यह है कि सप्ताह भर में बहुत कुछ ऐसा घट जाता है जो बताने के लिए होता है। फिर भी मैं बहुत सारे डिस्क्रिप्शन आपके लिए नहीं ले पाया, क्योंकि अगर मैं डिस्क्रिप्शन भी ऐड करता तो शायद ये लेक्चर एक घंटे का हो जाता। उम्मीद करता हूं आज के इस वीकली राउंडअप से आपको बहुत कुछ नया सुनने, समझने और जानने को मिला होगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो ज़रूर थम्स अप करिए, कमेंट करिए, शेयर करना तो भूलना ही मत। Have a nice time, take care, bye bye.